दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का रेडियो कुमाऊं वाणी में। और आपको मैं बताना चाहूँगी आज मैं हूँ PSC Padampuri में और इस वक्त मेरे साथ बातचीत के लिए यहाँ के काउंसलर हैं दीपा बिष्ट जी और उनसे हम बातचीत करेंगे। और ख़ासकर मैं आपको बताना चाहूँगी 28 मई को विश्व माहवारी स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो आज हम मैडम से बातचीत करेंगे इसी सिलसिले में। नमस्कार मैडम, स्वागत है आपका रेडियो कुमाऊं वाणी में।
हाँ, नमस्कार। मैं दीपा बिष्ट, RKSK counsellor, PSC धारी।
जैसे कि ये 28 मई को विश्व माहवारी स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया जाता है खासकर, तो मैम हम यही जानना चाहेंगे कि जो ये कार्यक्रम है इसका उद्देश्य क्या है? हम जो माहवारी दिवस को हम खासकर सेलिब्रेट कर रहे हैं वो भी स्वच्छता के तौर पर है, इसको हम मना रहे हैं, तो इसका उद्देश्य क्या है इस कार्यक्रम का?
इसका मेन उद्देश्य है किशोरियों को माहवारी के बारे में जानकारी देना, उसमें किस प्रकार से स्वच्छता रखनी उसके बारे में बताना, पोषण के बारे में जानकारी देना, ये इसका उद्देश्य है।
बिल्कुल, तो काफ़ी अच्छा ये कार्यक्रम है, सराहनीय कार्यक्रम है। तो आप जैसे स्कूलों में जाती हैं, आप एक काउंसलर भी हैं, खासकर किशोर किशोरियों के स्वास्थ्य के लिए काम करती हैं, तो इस कार्यक्रम मतलब क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को उन किशोर किशोरियों को बताती हैं, इसमें किस तरह की जानकारियाँ देती हैं?
हाँ जी, हाँ जी। इसमें जो राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम है, इसके अंतर्गत हमारे इसके 6 ऑब्जेक्टिव हैं, जिसमें पहला है पोषण में सुधार, दूसरा है प्रजनन एवं यौन स्वास्थ्य में सुधार, तीसरा है नशावृत्ति की रोकथाम, और चौथा है गैर संचारी रोगों की रोकथाम, पांचवा है मानसिक स्वास्थ्य सुधार, छठा है लिंग आधारित एवं शारीरिक हिंसा, चोट एवं अधिकार संरक्षण। इसके 6 टॉपिक हैं।
जी।
इन्हीं पे हम लोग जब स्कूलों पे जाते हैं तो इन्हीं टॉपिकों पे बात करते हैं और इसके बारे में जानकारी देते हैं वहाँ पे।
बिल्कुल, तो इस बार 28 मई को खासकर इस दिन जो ये आज का दिन है, इसमें क्या आपके खासकर टॉपिक हैं, किस तरह से आप बच्चियों को ये माहवारी के बारे में बताएंगी?
इसमें सबसे पहले व्यक्तिगत साफ सफाई के बारे में, दूसरा पोषण संबंधी जानकारी, और यदि किशोरियों के इस दौरान कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उससे संबंधित यदि कोई कुछ पूछते हैं उसके बारे में उनको परामर्श दिया जाएगा।
जी बिल्कुल, तो एक चीज़ और हमें जानना है, आप जब फील्ड में जाती हैं, उनसे मिलती हैं, लड़कियों से मिलती हैं, तो माहवारी से जुड़ी क्या-क्या परेशानियां उनकी निकल कर आती हैं?
माहवारी से रिलेटेड बहुत सारी किशोरियों की दिक्कतें आती हैं। मेनली माहवारी के दौरान पेट में दर्द, और बहुत सारी किशोरियों को ये समस्या रहती है कि मतलब टाइम से नहीं, मतलब मेरे साथ वाली किशोरी को period आ गया है और मुझे नहीं आया अभी तक, इस टाइप से भी निकल के आती है कुछ समस्याएं। और अधिकतर यही समस्याएं निकल के आती हैं कि माहवारी के दौरान पेट में जो है बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, या किसी को बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, किसी को नहीं हो रही है, किसी को बहुत रेगुलर period आ रहा है, किसी को नहीं आ रहा है, तो क्यों नहीं आ रहा है, इस प्रकार से समस्याएं निकल के आती हैं।
बिल्कुल, तो क्या ऐसा भी कभी होता है, आज मैं एक थोड़ा सा बताना चाहूँगी क्योंकि कुछ समय पहले एक बच्ची थी जिसे फर्स्ट पीरियड हुआ था, तो फर्स्ट पीरियड में वो समझ नहीं पा रही थी कि क्या हो गया है मेरे साथ, तो उसने मतलब बहुत रोना धोना इस तरह से उसने कर दिया था और घर वाले भी बहुत डर चुके थे। तो क्या ऐसी स्थितियाँ भी आती हैं, तो उन बच्चों के लिए आप क्या कहना चाहेंगी, उन्हें कैसे हम प्रिपेयर करें कि हाँ ये जो पीरियड है ये प्राकृतिक है, ये आपको होना ही है?
हाँ बिल्कुल, ये एक नेचुरल प्रक्रिया है, क्योंकि जब हम लोग भी स्कूलों पे जाते हैं या क्लिनिक पे, यहाँ पे मेरे पास भी किशोरियाँ आती हैं, भले ही उन्हें पीरियड अभी नहीं आ रहा है तो फिर भी हम उन्हें उसके बारे में जानकारी देते हैं कि एक नेचुरल प्रक्रिया है और ये आपको आनी स्वाभाविक ही है, है ना। 10 से 19 साल की एज में आपको कभी भी हो सकता है, तो इसके लिए पहले से आपको तैयार रहना है। हमेशा जब आप स्कूल जाते हो तो एक सैनिटरी नैपकिन का पैकेट अपने बैग में रखें, और कोई भी ऐसा लगता है, क्योंकि इसमें 5 दिन तक जो होता है ब्लीडिंग होती है, तो उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती है। तो यदि ऐसा कुछ लगे तो अगर स्कूल में हो तो टीचर को बताओ, घर में हो तो अपने पेरेंट्स को बताओ, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती है। यदि वो पहले से अवेयर रहेंगे, उनको जानकारी रहेगी, तो फिर वो इस टाइप से प्रॉब्लम उनको नहीं होगी।
बिल्कुल। और एक चीज़, क्या आपको भी लगता है कि एक मम्मी पापा और एक बच्चों के बीच में भी ये एक जो गैपिंग है वो गैपिंग नहीं होनी चाहिए, क्योंकि शायद अगर माँ बाप भी बच्चों को इस तरह से ये मम्मी शिक्षा देती है पीरियड को लेके तो बहुत आसान हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, यदि घर में किशोरी की माँ है तो उससे अगर वो खुल के अच्छे से बात करती हैं, एक दोस्ताना तरीके से उसके साथ व्यवहार करती हैं, तो ज़रूर किशोरी अपनी जो भी बातें हैं अपनी माँ को ज़रूर बताएंगी। इसलिए उनको एक दोस्ताना तरीके से अपने बच्चों के साथ रहना चाहिए और जो भी उनकी दिक्कतें हैं उनको उसे प्यार से पूछना चाहिए। और जो भी मतलब अगर यदि उसे डांटेंगे और इस टाइप से बात करेंगे तो वो अपनी जो दिक्कतें खुल के नहीं बताएंगी।
बिल्कुल।
इसलिए उन्हें दोस्ताना तरीके से अपने बच्चों के साथ रहना ही चाहिए।
ज़रूर। एक चीज़ और, क्या जो ये बच्चियों के लिए ख़ासकर कपड़ा इस्तेमाल करती हैं फिर पैड का इस्तेमाल करती हैं, तो क्या आपके जो केंद्र है यहाँ से भी इनको सैनिटरी पैड प्रोवाइड किए जाते हैं?
हाँ बिल्कुल, अभी जो ये 28 मई को बताया था अभी कि विश्व माहवारी स्वच्छता दिवस चलाया जा रहा है, इसी के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा माहवारी स्वच्छता योजना संचालित की गई। इसी के अंतर्गत जो 10 से 19 साल की किशोरियां हैं तो उनको 6 रुपये में सैनिटरी नैपकिन का पैकेट आशा के माध्यम से दिया जा रहा है। तो जो जिस गांव में आशा है तो किशोरियां उन आशाओं से 6 रुपये में सैनिटरी नैपकिन का पैकेट प्राप्त कर सकती हैं और उसे प्रयोग में ला सकती हैं।
जी।
क्योंकि एक कपड़ा यूज करने से अच्छा है कि सैनिटरी नैपकिन यूज करें, है ना। और बहुत ही इसकी जो कीमत है बहुत ही कम है, 6 रुपये में आसानी से उसे ले सकती हैं और प्रयोग में ला सकती हैं।
तो मैडम बहुत सारी चीज़ें हैं जो माहवारी के दौरान परेशान करती हैं खासकर लड़कियों को, तो इसमें व्यक्तिगत जो स्वच्छता है वो कितनी अहम हो जाती है?
व्यक्तिगत स्वच्छता रखनी बहुत ही ज़रूरी है। यदि इस दौरान व्यक्तिगत स्वच्छता नहीं रखी जाती है, जैसे कि यदि किशोरियाँ साफ़ सफाई नहीं रखती हैं, रिप्रोडक्टिव पार्ट है उनकी साफ़ सफाई नहीं रखती हैं, डेली नहाती नहीं हैं और जो अंडरगारमेंट्स हैं वो नहीं चेंज करती हैं, तो उससे इन्फेक्शन होने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। तो इस दौरान साफ़ सफाई का तो बहुत ही ज़्यादा महत्व है। यदि साफ़ सफाई नहीं रखी गई तो गंदगी से उनको प्रजनन मार्ग संक्रमण होने का खतरा रहता है, है ना, रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है।
जी।
तो इसलिए इस दौरान साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। डेली नहाना है, कपड़े साफ सुथरे पहनने हैं, सैनिटरी नैपकिन का यूज करना है, है ना। यदि कोई परेशानी इस दौरान हो रही है तो उसको खुल के बताना है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो साफ सफाई का बहुत ज़्यादा महत्व है इस दौरान।
ज़रूर। तो बात रही साफ सफाई की, और आपने भी बोला शुरुआत में और मुझे भी लगता है माहवारी के दौरान बहुत दर्द होता है लड़कियों को, तो क्या उसके लिए किस तरह से उस पर हम <laughs> नियंत्रण पा सकते हैं?
माहवारी के दौरान थोड़ा बहुत दर्द तो होता ही है, है ना, वो तो नेचुरल प्रक्रिया है कि थोड़ा बहुत दर्द हो रहा है।
बिल्कुल। हाँ।
यदि बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो उसमें आप गर्म पानी की बॉटल से पेट में सिकाई कर सकती हैं, या फिर घर में तवा जो होता है उसे गर्म करके कॉटन के कपड़े से उसमें लगा के आसानी से ऐसे आराम से निचले वाले पेट के हिस्से में सिकाई कर सकती हैं आराम से। और साथ ही इस दौरान बहुत ज़्यादा भारी काम ना करें, है ना, और हल्का व्यायाम करें और जो डेली के काम है वो कर सकते हैं। और खान पान पे विशेष ध्यान देना है। यदि बहुत ज़्यादा ही दर्द हो रहा है तो उसके लिए अपने आप कोई भी दर्द निवारक दवा ना लें, डॉक्टरी परामर्श से ही जो दर्द निवारक दवा है वो डॉक्टरी परामर्श से ही लेनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि कोई प्रॉब्लम हो रही हो।
बिल्कुल। मैम एक चीज़ और, खासकर हम देखते हैं कि माहवारी के टाइम पे किसी लड़की को कम ब्लीडिंग, किसी को ज़्यादा होती है, तो इसके लिए क्या करें?
इसमें क्या होता है कि स्टार्टिंग में जब माहवारी प्रक्रिया जो चक्र है वो स्टार्ट होता है तो स्टार्टिंग में 1-2 साल तक हो सकता है कि माहवारी चक्र अनियमित रहे, तो उसके बाद अपने आप ही नॉर्मली धीरे धीरे जो प्रक्रिया है वो अपने उसमें नॉर्मल स्थिति में आ जाती है। तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं होती।
बिल्कुल। तो एक आखिरी में आपसे जाते जाते सवाल, आपको कई साल से इस विषय पे काम कर रही हैं, किशोरियों से मिल रही हैं, तो आपको क्या लगता है कि आज भी पहले के बजाय माहवारी में और ज़्यादा जागरूकता फैलाने की ज़रूरत है, या फिर आज मतलब लगभग लड़कियां इसको जानती हैं, समझती हैं और अपनी देखरेख कर सकती हैं?
नहीं, जब मैं स्टार्टिंग में यहाँ पे आई थी तो तब तो मुझे लगता था कि नहीं जानती हैं लड़कियाँ, बहुत कम इसके बारे में जानती हैं, बोलती नहीं थी, शर्माती थी लड़कियाँ, है ना। आज हम जब जाते हैं उनसे बात करते हैं, मैं उनकी काउंसलिंग करती हूँ, मेरे पास आती हैं तो खुद ही बताती हैं अपने आप कि मैम पेट में दर्द हो रहा है, या फिर जैसे वाइट डिस्चार्ज है, है ना, उसके बारे में नहीं जानती थी ये क्यों होता है, क्या होता है, क्या ये नॉर्मल है या नहीं ये नॉर्मल है, है ना। तो इसके बारे में भी जान रही हैं, पता चल रहा है उन्हें, खुल के बात कर रही हैं, अपनी दिक्कतें बता रही हैं। तो बहुत सारी अवेयरनेस आई है अभी भी, लेकिन फिर भी जानकारी की आवश्यकता तो है ही अभी भी, है ना, क्योंकि वो किशोरियाँ हमारी जो अभी इस एज में आ रही हैं, कदम रख रही हैं, तो उनके लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब अचानक से उनके साथ ये सारी प्रक्रिया होती है तो वो थोड़ा घबरा जाती है क्या हो रहा है करके, तो उनके लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत सारी अवेयरनेस आई है इसके बारे में।
बहुत बहुत धन्यवाद आप।
धन्यवाद।